नमस्कार! पूरिमा की आवाज चैनल में आपका स्वागत है. हमारी आज की कहानी है कुद्रत का करिश्मा. आज सुभा सुभा शोभा जी मंदिर जाने के लिए तैयार हो गई थी. वो रोज नियम से मंदिर जाती थी. अभी दर्वाजा हलका सा खुला ही था कि उनकी बहु मन अपने पती सुधीर से कहने लगी. मैं तो रोज सुभा की खटपट से परेशान आ गई हूँ. सुभा सुभा सोने भी नहीं देती. तुम्हारी मां खुद तो नहा धोकर मंदर के लिए निकल जाती है. और दिन भर मैं ही सारा काम करने में लगी रहती हूँ. सारे घर का काम मुझे ही देखना होता है. लेकिन शोभा ऐसा तो नहीं है कि पूरे घर का काम तुम ही करती हो. जाडू पोच्छा और बरतन के लिए तो काम वाली बाई रखी हुई है. और मुझे मालूम है कि सबजी साफ कराना और कातने जैसे काम तो मेरी मा भी करवाती है. लेकिन तुम हो कि सुभा सुभा चिल्लाना शुरू कर देती हो. अजी जाडू पोच्छा और बरतनों के अलावा भी बहुत सा काम होता है घर में. तुम्हारी मा तो मंदर में दो घंटे लगा कर आती है. इतने तक मैं सारा काम निप्टा चुकी होती हूँ. मुझे तो एक बात समझ नह ही आती. जब इनका घर में दिल लगता ही नहीं है तो तुम इन्हें किसी वृधाश्रम में क्यों नहीं छोड़ाते? वहां इन्हें इनकी उम्र की सहेलियां भी मिल जाएंगी. मनीशा, मैं तुमसे कितनी बार कह चुका हूँ? मेरी मा के बारे में ऐसी बाते मत किया करो. बात करके सिरकपाई कर ही क्यों रहा हूँ? तुम्हारा तो ये रोज का काम है. अब थोड़ी देर शांती से मुझे सोने दो. शोभा जी अपने बेटे और बहु की सारी बाते सुन चुकी थी, लेकिन वो जानती थी कि यह तो उनकी बहु का रोज का काम है. उसने घर का माह हूल ही ऐसा बना रखा था कि वहां कोई शांती से रही नहीं सकता था. इसलिए थोड़ी देर शांती में रहने के लिए शोभा जी मंदिर चली जाया करती थी. बरसों पहले उनके पती की मृत्यू हो चुकी थी. इकलोते बेटे सुधीर के अलावा उनका था ही कौन? सुध शुधीर भी अपनी मा का पूरा ख्याल रखता था. सुधीर और मनीशा का एक बेटा है राजु जिसे अपनी दादी मा का साथ बहुत सुहाता है. लिकिन सुधीर की पत्नी मनीशा को अपनी सासु मा फूटी आँख नहीं सुहाती. जब भी शोभा जी अपने पोते के साथ हस्ती बतियाती तो बहु की घूरती नजरे उनकी हसी को वही दबा देती और वो सहम कर रह जाती राजु अपनी दादी से इतना अधिक प्यार करता था कि एक पल भी वो उनके बिना बिताना नहीं चाहता था यही बात मनीशा को अच्छी नहीं लगती थी सुधीर जब भी श का काम करते करते ठक चुकी हूँ तुम्हारी मा तो दिन भर पड़े-पड़े खासते रहती है अब मुझे इन से छुटकारा चाहिए शोभा जी कि हमेशा यही कोशिश रहती कि उनकी बहु पर काम का बोज कम से कम रहे तबियत ठीक रहती तो बहु के साथ उसके काम में कर दिया करती थी लेकिन बहु पर तो जैसे उन्हें व्रिधाश्रम भेजने का भूत सवार हो चुका था जिस कारण घर में हमेशा कला का वातावरन रहता था पर सुधीर यह बात मानने को बिलकुल तयार नहीं था इसी प्रकार ही काफी समय व्यतीत होता रहा आज मनीशा क कुछ रिष्टेदार उसके घर आय हुए थे तो शोभा जी को उसी समय खांसी छिड़ गई वे काफी देर जोर जोर से खांसते रही उस समय तो मनीशा ने कुछ नहीं कहा लेकिन रात को जब सुधीर घर लोटा तो मनीशा ने फिर से हंगामा शुरू कर दिया और जिद ठा कि अब वो मांजी को व्रिधाश्रम भेज कर ही दम लेगी रात को जब सब लोग सो रहे थे तो सुधीर पानी पीने के लिए अपने कमरे से बाहर आया देखा तो मा के कमरे की बत्ती जल रही थी सुधीर ने अंदर जाकर देखा तो उसकी मा किसी गहन सोच में गुम थी कर उनकी गोद में सर रख कर लेट गया क्या हुआ मा कोई परेशानी है बेटा मैं सोच रही थी कि केवल मेरी वजह से तुम दोनों में रोज कलेश होता है घर का वातावरन बोजहिल हो चुका है बेटा मैं तो अपनी जिन्दगी जी चुकी हूँ अब मेरी केवल एक ही इच् सब हसी खुशी से रहो इसलिए मैं चाहती हूँ कि तुम मुझे रिशिकेश के व्रिधाश्रम में छोड़ाओ लेकिन मा मैं जीते जी आपको अपने से अलग कैसे कर सकता हूँ मुझे तो आप मेरी जान से भी ज्यादा प्यारी हो आज मैं कुछ भी हो केवल आपके ही परि सब्स नहीं आ रहा मैं केवल कुछ ही समय के लिए वहां जाना चाहती हूँ जब इस घर का वातावरन शांत हो जाएगा तो तो मुझे वापिस ले आना मेरी हवा पानी बदल जाएगी तो मुझे भी अच्छा लगेगा और आजकल तो व्रिधाश्रमों में अच्छी सुव सुधीर अपनी मा की बात सुनते हुए लगातार उनके चहरे की तरफ देख रहा था उनके चहरे पर मुस्कुराहट थी लेकिन उनकी आँखों में छुपा आंसुओं का सैलाब सुधीर साफ साफ देख पा रहा था हालातों से मजबूर सुधीर जाकर वापिस अपने बिस् वो करीब पांच वर्ष का ही था जब उसके पिता का निधन हो गया था उसकी मा शोभा पर रिष्टेदारों ने दूसरी शादी करने का दबाव बनाया लेकिन उन्होंने फैसला लिया कि वो दूसरा विवाह न करके अपने बेटे सुधीर का ही पालन पोशन करेंगी और अ सेफिन सर्विस शुरू की ना सुभाय देखी ना शाम और कड़ी मेहनत करते हुए अपने बेटे को पढ़ाया लिखाया और इस लायक बनाया कि वो आज एक सरकारी बैंक में मैंनेजर के पद पर आसीन है सुधीर ने अपनी मा का संघर्शमय जीवन देखा था इसलिए वो चाहता था कि उसकी पत्नी नौकरी ना करके घर संभाले और उसकी मा की सेवा करें परंतु सुधीर का यह मात्र प्रेम मनीशा को कतई पसंद नहीं था और इस बात ने मनीशा को और भी अधिक चिर्चिडा बना दिया था वो ये थी कि उसका बेटा राजु भी अपनी मा से ज्यादा अपनी दादी से ही प्यार करता था। इस सब का परिनाम ये हुआ कि मनीशा आए दिन अपनी सासु माँ पर कटाक्ष करने लगी थी। और अपने तीर जैसे शब्दों से घायल करने लगी। शोभा जी सहनशीलता की मूर्ती थी। परंतु अपनी बहु के मुक से कटाक्ष सुनते सुनते शोभा जी का अंतर्मन धीरे धीरे जवाब देने लगा था। धीरे धीरे वो अस्वस्थ रहने लगी। और अकसर खांसी करते हुए उन्हें उल्टी हो जाती थी। अब तो बहु उन्हें घिन भरी नजरों से देखने लगी थी और ठान चुकी थी कि अपनी सासु मां को व्रिधाश्रम भेज कर ही दम लेगी। जिसका नतीजा ये हुआ कि शोभा जी हार कर खुद ही व्रिधाश्रम जाने को तैयार हो गई। सुधीर भी यह बात समझ गया था कि उसकी मां को इस घर में घुट घुट कर जीना पड़ रहा है जिस कारण उनका स्वास्थ्य गिरता जा रहा है परिस्थितियों से परास्थ होकर सुधीर अपनी मां को व्रिधाश्रम छोड़ने के लिए तैयार हो गया। लेकिन राजु अपनी दादी की व्रिधाश्रम जाने की बात सुनते ही तुरंट अपनी दादी से लिप्ट गया। मैं दादी को कही नहीं जाने दूँगा। दादी मेरे साथ रहेंगी। चिलाते हुए वो जोर जोर से रोने लगा। उसे रोता देख सुधीर भी अपना दिल हारने लगा। परन्तु फिर उसने अपने बेटे को समझाया, बेटा, दादी को कुछ समय के लिए आराम की जरूरत है। जब कुछ समय के बाद उनकी तबियत ठीक हो जाएगी, तो हम उन्हें वहां से ले आएंगे। बनाती कि वो उसके पास आकर बैठें। परन्तु वो अकेले ही बैठना पसंद करता था। उस दिन के बाद से सुधीर भी अपनी नौकरी में और अधिक व्यस्त हो गया। और एक महीना कब बीट गया पता ही नहीं चला। बहुत बार सुधीर सोचता कि जाकर अपनी मां को वापिस ले कर आए। लेकिन फिर किसी ना किसी काम में व्यस्त हो जाता। ऐसे करते करते तीन महीने व्यतीत हो गये। और एक दिन आश्रम से सुधीर के पास फोन आया मिस्टर सुधीर आपकी माताजी श्रीमती शोभा का बीती रात दिल का दौरा पढ़ने से दिहान्त हो चुका है। आप तुरंत आश्रम पहुंच जाए। ये बात सुनते ही सुधीर सन रह गया। और अपना सिर पकड़ कर धड़ाम से जमीन पर बैठ गया। रोते हुए बोलने लगा कितना क्रूर था मैं जो अपनी मा को ही व्रिधाश्रम छोड़ कर आ गया। और उन्हें वापिस लेकर आना तो दूर में तो उनसे मिलने तक का समय ना निकाल। पाया। मैं उस मा को कैसे भूल गया जिसने अपना संपूर्ण जीवन मुझ पर कुर्बान कर दिया। जिसकी गोद में सिर रखते ही मैं सारी दुनिया की परिशानियों को भूल जाता था। साक्षात ईश्वर का रूप थी मेरी मा और ऐसी पूजनिया मा के जीवन के अंतिम पड़ाव में मैं उनके साथ नहीं था। मैं ऐसा अनर्थ कैसे कर बैठा। सुधीर की आँखों से निरंतर अश्रूधारा प्रवाहित हो रही थी। उसी समय मनीशा भी बजार से वापिस लौट आई। देखा तो सुधीर निधाल सा जमीन पर पड़ा हुआ लगातार आंसू बहा रहा था। मनीशा उसे देखकर घबरा गई और पूछने लगी क्या हो गया। आप रो क्यूं रहे हैं। मनीशा को देखते ही सुधीर जोर से चिलाने लगा, सब तुम्हारा किया धरा है। ये केवल तुम्हारे कारण हुआ है। लेकिन मैंने क्या किया, कुछ बताई तो क्या हुआ। मनीशा बोली तो सुधीर भरे गले से बोला, तुम मेरी मा से चुटकारा चाहती थी ना। मा ने हमेशा के लिए तुम्हें चुटकारा दे दिया। मा ये दुनिया छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए चली गई है। ये सुनते ही मनीशा को जटका लगा और राजू तो ये सुनते ही जोर जोर से रोने लगा। मनीशा सुधीर से माफी मांगते हुए उसे सांतवना देने लगी, हमें जल्दी ही रिशिकेश के लिए निकलना होगा, लेकिन बाहर तेज बरसात है। जैसे ही बारिश कम होगी हम चल पड़ेंगे। लेकिन बारिश हर बीत्ते पल के साथ तेज होती जा रही थी। सुधीर ने समय व्यर्थ ना गवाते हुए ड्राइवर को फोन किया और उसे कहा कि उन्हें जल्दी से जल्दी रिशिकेश पहुँचना है। लेकिन ड्राइवर ने कहा कि रिशिकेश के पूरे रास्ते में तेज मूसलाधार वर्षा हो रही है। पानी भर जाने के कारण पूरा मार्ग रुका हुआ है। बार जैसी स्थिती बनी हुई है। ऐसे में घर से बाहर निकलने का मतलब है। किसी मुसीबत को बुलावा देना। हमें कुछ देर के लिए बारिश कम होने का इंतजार करना पड़ेगा। उधर व्रिध आश्रम से सुधीर के पास दोबारा फोन आया कि यदि वे लोग सुबर तक नहीं पहुँचते हैं तो आश्रम के। अधिकारी ही स्वयम शोभाजी का अंतियश्टी संसकार कर देंगे लेकिन बारिश कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी। दुखी मन से सुधीर बैठा हुआ यहीं सोचता रहा कि कब बारिश कम हो और कब वो यहां से चले। आत्मगलानी से भरा वो केवल उसी समय को कोस रहा था जब वो अपनी मा को व्रिधाश्रम में छोड़ाया था। सारी रात बीत गई और सुभ़ हो चुकी थी लिकिन अभी तक मूसलाधार बारिश नहीं रुकी थी। जब सुभा तक उनका जाना संभव ना हो पाया तो आश्रम में उनकी मा का संसकार कर दिया गया। दो दिन बाद सुधीर अपने परिवार के साथ आश्रम पहुँचा और अपनी मा की अस्थियां गंगा में प्रवाहित करते रोते कल्पते खाली हाथ वापिस आ गया। उसका बच्चपन जैसे कहीं गुमसा हो गया। उसकी माँ जो सबजी बना कर देती वो खा लेता। जहां बैचने को कहती वहां बैच जाता। वो गुमसुमसा सारे काम करते जा रहा था लेकिन जब भी पढ़ाई करने बैचता तो उसका मन नहीं लगता था। किताब उठा कर बैठा रहता परंतु एक अक्षर भी नहीं पढ़ पाता था। एक दिन राजु जब स्कूल से घर वापिस आया तो आकर बिस्तर पर निधाल सा गिर गया। मनीशा ने देखा तो उसे बुखार था। थमामीटर लगाने पर पता चला कि बुखार 104 डिगरी थ मनीशा घबरा गई और तुरंट सुधीर को फोन किया। जल्दी से उसे डॉक्टर के पास लेकर गए और दवाई दी। परंतु बुखार तो उतरने का नाम नहीं ले रहा था। हमेशा 103-104 डिगरी के करीब रहता। रह रहकर राजु नींद में भी दादी मा को बुलाता रहता। करीब एक सप्ता तक भी जब दवायों ने असर नहीं किया तो वे दोनों राजु को मनोचिकित्सक के पास लेकर गए। राजु हमेशा बड़बडाता रहता दादी अब मेरे पास वापस आ जाओ आप मेरे पास रहोगी। उसकी मानसिक स्थिती को देखते हुए डॉक्टर ने कहा बच्चे के दिमाग पर बहुत बुरा असर पड़ा है। क्या अब इसकी दादी जी इसके साथ नहीं रहती। सुधीर ने दादी जी के रिशिकेश छोड़ने से लेकर अभी तक की सारी कहानी डॉक्टर साहब को बताई। और बताया कि किसी भी प्रकार स बच्चे की हालत में कोई सुधार नहीं आ रहा। उनकी बात सुनकर डॉक्टर ने कहा देखिए मैं जानता हूं कि आपके लिए थोड़ा मुश्किल होगा। लेकिन इस समस्या से निपटने का केवल एक यही हल है आपको। किसी बूड़ी महिला को राजु की दादी बना क लाना होगा और उन्हें अपने घर में रखना होगा। जब तक राजु पूरी तरह ठीक नहीं हो जाता। डॉक्टर साहब द्वारा बताई गई योजना। सुधीर और मनीशा को कुछ अटपटी सी लगी लेकिन वो अपने बच्चे के जीवन के लिए कुछ भी करने को त एसी व्रिधाश्रम से दादी जी का इंतजाम किया जाए। विधी का विधान तो देखिये। जो मनीशा राजु की सगी दादी को बोज समझ कर व्रिधाश्रम में छोड़ कर आई थी। आज वही मनीशा अपने बेटे के जीवन की खातिर किसी अन्य महिला को व्रिधाश् से लाने को तयार हो गई। डॉक्टर के सहयोग से दिल्ली के एक व्रिधाश्रम के संचालकों से बात की। उन्होंने बताया कि कुछ दिन पहले ही एक व्रिधा उनके आश्रम में आई है। जिनका कोई सगा संबंधी कभी मिलने नहीं आया। कुछ समय पहले उनके सिर में चोट आई थी, जिस वजह से उनकी याददाश्ट जा चुकी है। वो अकेली है। अगर आप इन्हें घर में रखेंगे तो आपको कोई असुविधा नहीं होगी। वो बहुत ही हस्मक है। सुधीर डॉक्टर साहब के साथ राधाजी से मिलने गया, जो की दादी बन रही है तो देखा कि वो बहुत मोटी है। उनके सिर के बाल भी छोटे थे और वो चश्मा लगाती है। उनके चहरे पर कुछ चोट के निशान थे। वहां से आने के बाद सुधीर ने डॉक्टर साहब को बताया, मेरी मा के बाल बहुत लंबे थे। वो बहुत ही पतली थी और चश्मा नहीं लगाती थी। पता नहीं, राजु उन्हें अपनी दादी मानेगा या नहीं? तो डॉक्टर साहब ने कहा आप सब कुछ मुझ पर छोड़ दीजिए डॉक्टर साहब ने राधा जी को अपने पास बिठा कर उन्हें राजु से मिलवाया राजु ने पूछा कि आप तो भगवान जी के पास चली गई थी ना फिर आप वापिस कैसे आ गई और आप इतनी मोटी कैसे हो गई आपके बाल कहा गए डॉक्टर ने कहा राजु तुम बीमार हो गए थे ना इसलिए भगवान जी ने इन्हें तुम्हारे लिए वापिस भेज दिया यहां आश्रम में इन्होंने अपना खूब ध्यान रखा खूब व्यायाम करके इनकी सेहत बहुत अच्छी हो गई है इनके साथ रहकर तुम भी इनके जैसे ही स्वस्थ हो जाओगे ये बात सुनकर राजु बहुत खुश हुआ और दादी जी के गले लग गया फिर अपनी मा को कहने लगा मम्मा मुझे बहुत भूख लगी है घर चलो मैं और दादी एक साथ खाना खाएंगे उसकी बात सुनकर मनीशा मन ही मन बहुत संतुश्ठ हुई लेकिन उसकी अंतरात्मा उसे धिक्कार रही थी कि काश वो अपनी सास के साथ दुर्व्यवहार नहीं करती तो उसे आज ये दिन ना देखना पड़ता राधा जी बहुत जल्दी ही उस घर में रच बस गई और राजु भी उनके साथ बहुत जल्दी घुल मिल गया सब कुछ पहले जैसा होने लगा लेकिन मनीशा अब पहले जैसी नहीं रही थी वो ना तो दादी जी को कोई कड़वी बात कहती और ना ही उन्हें बोज समझती बलकि उनका पूरा ध्यान रखती लेकिन राजु को अपनी दादी जी में एक परिवर्तन नजर आया वो सोचने लगा कि उसकी दादी तो उसे हिंदी विशय पढ़ाती थी लेकिन अब वो सब कुछ भूल गई है सुधीर ने उसे समझाया कि अब दादी जी पहले से ज्यादा बूरी हो गई है और इस उम्र में याददाश्त कमजोर हो जाती है इसलिए तुम्हें पढ़ा नहीं पाती है फिर राजु कहने लगा कोई बात नहीं पापा फिर भी मैं बहुत खुश हूँ अब मम्मी भी दादी जी को डांटती नहीं है सुधीर के मन में एक बहुत बड़ी कसक थी कि काश ऐसा वातावरन मेरी मां के समय में भी होता उसे रह रहकर अपनी मां की याद कचोटती रहती और बार बार उसका मन गलानी से भर उठता था कभी कभी तो अकेले में दुख से कातर हो उसकी आँखों में आंसु उमड़ाते थे आज सुधीर सुभा उठा तो अपनी मां को याद करके उदास हो गया तभी राजू उसके सामने मुस्कुराता चेहरा लेकर आ गया क्या पापा आप रो रहे है अब तो दादी भी हमारे पास आ गई है पापा मेरे पास आपकी उदासी दूर करने का एक बहुत अच्छा आइडिया है आप आज ओफिस नहीं जाएंगे हम सब शॉपिंग पर चलेंगे मेरी और दादी की मनपसंद चीजें खरीद कर लाएंगे और शाम को हम सब पाक जाएंगे सुधीर भी बहुत उदास था तो कुछ देर सोचकर बोला चलो भाई आज तुम्हारी बात मान ही लेते है इतना सुनते ही राजु खुशी से उच्छल पड़ा सभी लोग जल्दी से तयार होकर शॉपिंग के लिए निकल गए सभी का दिल उमंग और प्रसन्नता से भरा हुआ था शॉपिंग के बाद उन्होंने रस्टोरंट में खाना खाया और शाम को पाक में खूब मस्ती की जब घर लोटने का समय हुआ तो सभी लोग गाड़ी में बैठने लगे सुधीर और मनीशा गाड़ी में बैठ चुके थे और दादी जी जैसे ही गाड़ी का दर्वाजा खोलने लगी तो राजु ने देखा कि सडक के दूसरी ओर आइसक्रीम पारलर था उसने अपनी दादी से कहा दादी आइसक्रीम खानी है चलो ना ऐसा कहते ही वो उनका हाथ पकड़ कर तेजी से दोडने लगा दादी ने देखा सामने से एक तेज गती की कार बेकाबू होकर आ रही थी और राजु को बचाने के एरादे से उन्होंने उसका हाथ तेजी से पीछे की ओर खीचा राजु तो गाड़ी से बच गया लेकिन दादी मा को गाड़ी से टककर लगी वो कुछ दूरी पर जाकर गिरी उनके सिर से खून की धारा बह निकली मनीशा और सुधीर एकदम घबरा गये शन भर की भी देरी ना करते हुए वे उन्हें लेकर पास के अस्पताल में पहुँचे उन्होंने व्रिधाश्रम के संचालक को भी शीगर अस्पताल आने को कहा डॉक्टर ने तुरंत उनका इलाज शुरू कर दिया और बताया कि उन्हें सिर पर ज्यादा चोट आई है जबकि शरीर पर ज्यादा चोटे नहीं है कुछ समय बाद व्रिधाश्रम के संचालक भी पहुँच गए सुधीर ने देखा कि दादी जी के होंट कांपने लगे थे और वे गुड़ू गुड़ू बोलने लगी सुधीर को ये शब्द सुनकर अपने कानों पर विश्वास नहीं हुआ क्योंकि यह उसके बचपन का नाम है और इस नाम से केवल उसे उसकी मा ही पुकारा करती थी सुधीर हैरान रह गया और बोला इस नाम से तो मुझे मेरी मा पुकारा करती थी व्रिधाश्रम का संचालक तुरंथ ही सारा मसला समझ गया और बोला कि कुछ समय पहले इन माताजी का एक्सिडेंट हो गया था उन्हें सिर पर गंभीर चोट आई थी जिससे उनकी स्मृती चली गई थी मुझे लगता है कि वापिस उसी जगा चोट आने के कारण उनकी स्मृती वापिस लोट आई है थोड़ी देर में दादी जी को होश आ गया और उन्होंने सभी को पहचान लिया और सुधीर को देखते ही उनकी आँखों में आशु आ गए सुधीर तुरंत अपनी मा से लिप्ट गया और रोते हुए बोला मा अब हम कभी नहीं बिछडे होंगे मृत्यू भी हमारे प्यार के समक्ष हार गई मा क्यूंकि जिस इंसान का दा संसकार हो चुका हो वो इंसान साक्षात जीवित सामने हो तो इससे बड़ा आश्चर्य इस संसार में क्या होगा अपने बेटे राजू को देखकर सुधीर बोला बेटा तुम्हारी दादी अब बिलकुल ठीक है राजू ये सुनकर खुशी के मारे उच्छल पड़ा और सौरी दादी कहकर अपनी दादी से लिप्ट गया मनीशा भी रोते रोते सासु मा से अपने व्यवहार के लिए क्षमा याचना करने लगी इस करुण द्रिश्य को देखकर वहां उपस्थित सभी लोगों का मन भराया और सभी लोग सुधीर और उसके परिवार को खूब बढ़ाई दे रहे थे पूरे परिवार की खुशी का ठिकाना नहीं था लेकिन हैरानी की बात तो ये थी कि आश्रम वालों से इतनी बड़ी गलती हुई कैसे ये जानने के लिए सुधीर ने रिशिकेश के आश्रम में फोन किया और पूरी घटना बताई और गलती कहां पर हुई इसकी जानकारी मांगी तो अगले दिन संचालक ने आकर जो कुछ बताया वो आश्चर्य जनक था आश्रम में शोभा नाम की दो महिलाएं थी मृत्यू शोभा अरोडा की हुई थी इत्तफाक की बात थी कि जिस दिन शोभा अरोडा की मृत्यू हुई उसी दिन ही आपकी मा जी यानी कि शोभा शर्मा जी का पैर फिसल जाने के कारण सिर में चोट लगी थी क्योंकि चोट गहरी थी इसलिए इलाज के लिए उन्हें दिल्ली के अस्पताल में भेजा गया और इलाज के बाद उन्हें वहां के ही व्रिधाश्रम में ठहराया गया शोभा अरोडा जी का कोई भी सगा संबंधी नहीं था और आश्रम के प्रमोख देख रेख करने वाले मिश्राजी का तबादला हो चुका था उनके स्थान पर जो नए सज्जन आये थे उनकी अनभीग्यता के कारण रजिस्टर में नाम के साथ दिये गए विवरण पर ध्यान ना देने के कारण ये स्थिती उत्पन हुई दिल्ली के व्रिधाश्रम में आपकी माताजी राधाजी के नाम से ही प्रसिध हो गई क्योंकि आँख खुलने के बाद वो हमेशा राधे राधे बोलती रहती थी ठीक होने के बाद स्मृती दोश्व अधिक मस्त रहने के कारण इनका शरीर मोटा हो गया चहरे पर चोट लगी थी इसलिए चहरे पर निशान पढ़ गए और सिर्की चोट के कारण इनके बाल भी छोटे करा दिये गए द्रिष्टी कमजोर होने के कारण आँखों पर चश्मा चड़ गया कुद्रत का ये करिश्मा देखकर सब लोग हक्के बक्के रह गए उन्होंने सपने में भी कभी कल्पना नहीं की थी कि उनकी वो मा जिसका वो अस्थी विसर्जन भी कराए थे उन्हें जीवित मिलेगी परन्तु अब उनकी अनुपस्थिती में उनका परिवार में महत्वस सभी लोग भली भांती जान चुके थे और उधर मनीशा ये सोच सोचकर शर्म से डूबी जा रही थी कि जिस मा को वो बोज समझ कर व्रिधाश्रम छोड़ाई थी आज असल में उसी मा ने उसके बेटे को जीवन दान दिया सुधीर और मनीशा दोनों मन ही मन इस घटना के लिए स्वयम को दोशी मान रहे थे परन्तु दूसरी ओर उनके मन में तसल्ली थी कि आज दादी मा के कारण ही उनका बेटा राजू उनके सामने सही सलामत खड़ा था आज सच्मुच दादी मा और राजू दोनों का पुनरजन्म हुआ था खून के रिष्टे कितने प्रबल होते है आज इस घटना ने सिध कर दिया था दोस्तों आपको ये कहानी कैसी लगी लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले मिलते हैं एक नई कहानी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद